Hello Friends, आज हम लोग समझेंगे permutations theorem number four, class eleven का टॉपिक है और एनसीईआरटी बुक में ये चैप्टर नंबर सेवन में आता है, permutation and combinations. आज का सेशन इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आज का सेशन स्टार्ट करने के पहले आ, आप लोग रिकॉल कीजिए पिछला theorem, theorem number one, two and three जो हम लोगों ने पहले पढ़ा था। अगर नहीं पढ़े हैं या नहीं समझे हैं तो इसी चैनल में बाकी वीडियोस अवेलेबल हैं, वो देखिए। उससे क्या होगा कि आप आज का सेशन आसानी से समझ जाइएगा। हम लोग खास दो तरह का भाषा का इस्तेमाल करेंगे, English और Hindi, क्योंकि काफ़ी सारे लोग टेन प्लस टू या इंटरमीडिएट साइंस जो है वो English में पढ़ते हैं। English में पढ़ने का फ़ायदा ये होता है कि आपको आगे के करियर में, चाहे आप करियर इंजीनियरिंग सेक्टर में बनाएं या किसी और में सेक्टर में बनाते हैं, तो English में पढ़ाई करने से फ़ायदा होता है। और Hindi में समझेंगे क्योंकि Hindi मातृभाषा है तो लोगों को Hindi में ज़्यादा समझ में आता है। तो English Hindi दोनों का मिक्स हम लोग का इस्तेमाल करेंगे सेशन समझने में, थ्योरम समझने में। और आइए स्टार्ट करते हैं। Permutation theorem number four कहता क्या है? The number of permutations of n objects where P one objects are of one kind, P two objects are of second kind, P three objects are of third kind, P four objects are of fourth kind and so on, and P K objects are of kth kind and the rest if any are of different kind is equal to n factorial divided by P one factorial into P two factorial into P three factorial into P four factorial into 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 P K factorial. इसको हम लोग समझेंगे दो तीन एग्जाम्पल लेकर के, ताकि आपको क्लैरिटी हो कि ये कह क्या रहा है। तो टोटल एन ऑब्जेक्ट्स हैं जिसमें से मान लीजिए पी वन ऑब्जेक्ट्स या छः ऑब्जेक्ट्स, सात ऑब्जेक्ट्स एक तरीके के हैं, पी टू ऑब्जेक्ट्स मान लीजिए चार ऑब्जेक्ट्स जो हैं दूसरे तरीके के हैं, पी थ्री ऑब्जेक्ट्स मान लीजिए आठ ऑब्जेक्ट्स जो हैं तीसरे तरीके के हैं, थर्ड काइंड के हैं, और पी के ऑब्जेक्ट्स मीन्स मान लीजिए एग्जांपल लेने के लिए ग्यारह ऑब्जेक्ट्स केथ तरीके, ग्यारहवां तरीका का है, और बाकी item single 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 है, अलग अलग। तो उस केस में जो टोटल नंबर ऑफ permutations होंगे, टोटल नंबर ऑफ तरीके होंगे जो रीअरेंज करने का जो तरीका होगा वो होगा एन factorial बटे P one factorial into P two factorial into P three factorial into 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 P Q factorial. इसको हम लोग एग्जाम्पल समझेंगे जो बहुत ज़्यादा क्लैरिटी देगा आपको समझने में। तो इसमें ये ध्यान देने वाली बात ये है कि P one, P two, P three इसको ऐड करेंगे और बाकी जो सिंगल सिंगल काउंट होगा तो उसको ऐड करेंगे तो एन बनेगा, क्योंकि एन टोटल ऑब्जेक्ट्स है, N is the total objects. तो सबको जोड़ेंगे तो एन होगा, P one plus P two plus P three plus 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 P K, और बाकी जो ऑब्जेक्ट्स होंगे जो यूनिक होंगे वो वन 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 होंगे, सिंगल सिंगल होंगे, तो one plus one plus one plus one plus करेगा, तो इसको जोड़ेंगे अगर हम तो टोटल एन आएगा, राइट। तो स्टार्ट करने के पहले, थ्योरम समझने से पहले हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। पहला इंस्टीट्यूट का। Find the number of ways of rearranging the letter of the word institute. Institute शब्द वर्ड के अक्षर यानी लेटर को कितने तरीके से पुनर्व्यवस्थित मीन्स रीअरेंज कर सकते हैं। क्लियर है? इंस्टीट्यूट शब्द के अक्षर मीन्स लेटर को कितने तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं, मीन्स आगे पीछे एस को आगे कर दिए, S N T I U E सबको ऊपर नीचे आगे पीछे करके हम कितने अलग अलग वर्ड बना सकते हैं। कितने लेटर है इसमें? इसमें नाइन लेटर है, काउंट कीजिए, I N S T I T U T E, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नाइन लेटर्स है, जिसमें से आई कितने बार आया है? दो बार, और टी कितने बार आया है? तीन बार। इसको आगे समझने से पहले हम मानते हैं, मान लेते हैं कि जो आई है, जितने आई हैं और जितने टी हैं वो अलग अलग हैं, मीन्स I one है, आई टू है और T one T two T three है, मतलब दोनों आई अलग है और तीनों टी अलग है। क्लियर है? तो इंस्टीट्यूट को हम उस कैसे लिख सकते हैं? इसको लिख सकते हैं I one N S T one I two T two U T three E, I N S T I T U T E, मतलब जो दोनों आई था उसको हम अलग अलग मान लिए, पहला आई को I one मान लिए, दूसरा आई को आई टू मान लिए, और तीनों टी था उसको अलग अलग मान लिए, पहला टी है टी वन, दूसरा टी है टी टू और तीसरा टी है टी थ्री। तो permutation का जो थ्योरम हम लोग पहले स्टार्टिंग में पढ़े थे, तो इस नौ लेटर अलग अलग लेटर, इसमें सभी लेटर अलग अलग हैं, एक आई दूसरे आई से अलग है, एक टी दूसरे टी से अलग है, तो सभी लेटर अलग अलग हो गए। तो इस केस में अगर हम पूछें कि कितने वर्ड बन सकते हैं टोटल इस सारे नाइन लेटर का इस्तेमाल करते हुए, it means the number of permutations of nine different letters in this case taken all at a time कितना होगा? मतलब नाइन लेटर्स का इस्तेमाल करते हुए इंस्टीट्यूट में नाइन लेटर्स अलग अलग हैं, उसका इस्तेमाल करते हुए हम कितने वर्ड बना सकते हैं, कितने तरीके से वर्ड बना सकते हैं, तो वो होगा nine into eight into seven into six into five into four into three into two into one, that is that is factorial nine. ये हम लोग पहले भी समझ चुके हैं क्यों होगा ये, क्लियर है?
If I one and I two are not same and T one T two T three are not same, अगर I one I two same नहीं है, T one T two T three same नहीं है, तो I one I to को हम कितने तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं? I one I to को एक होगा I one I to या I two I one. It will be rearranged in two factorial ways. Same ये हम लोग पहले ही पढ़ाई कर चुके हैं पिछले सेशंस में, पिछले थ्योरम में। I one I to को हम लोग रीअरेंज कर सकते हैं टू factorial वेज में, टू factorial तरीके से। और T one T two T three को हम लोग अरेंज कर सकते हैं कितने तरीके से? थ्री factorial में, छह तरीके से। T one T two T three, T three T two T one, T three T one T two, T two T three T one and so on. इस तरह जब आप कम इसको अरेंज करेंगे T one T two T three को अलग अलग तरीके से, तो छह तरीका निकलेगा टोटल। तो number of ways of rearranging the letter of the word institute, जहां पर दोनों आई और तीनों टी सेम है, आमतौर पर सेम ही होता है, दोनों आई सेम है और तीनों टी सेम है, तो रीअरेंज करने के लिए कितने तरीके होंगे? Means number of ways of rearranging the letter of the word institute, जहां पर हम दोनों आई और तीनों टी सेम है, वो हम लिख सकते हैं number of ways of rearranging the letter of the word institute where all I and all T are different divided by number of ways of arranging different I, I mean I1 I2 into number of ways of arranging different T, I mean T1 T2 T3. मतलब all I and all T are same, institute में I और T जो एक्चुअल सेम ही होता है I और T, वो समझने के लिए हम I और T को अलग अलग मान रहे थे, I one I to और T one T two T three. तो उस केस में अगर हम इस, इसको इसको सॉल्व करें तो कितने तरीके से अरेंज होंगे, रीअरेंज होंगे letters in the word institute, वो होंगे पहला केस जिसमें I one I two T one T two T three अलग अलग था टोटल जो लोग निकाले थे पीछे, डिवाइडेड बाय जितने तरीके से हम I one I to को रीअरेंज कर सकते हैं और जितने तरीके से T one T two T three को रीअरेंज कर सकते हैं, उसको डिवाइड कर देंगे तो ये आंसर आएगा। तो पहला क्या था, नाइन factorial, कैसे आया, यहां से आया, यहां से आया नाइन factorial इंस्टीट्यूट, जिसमें I one I to को अलग माने थे, T one T two T three को अलग माने थे, बटे डिवाइडेड बाय क्या किए, जिसमें I one I to कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं और T one T two T three को कितने तरीके से अरेंज करते हैं। तो ये हो गया नाइन factorial बटे two factorial into three factorial. Clear है?
तो फाइनली क्या हो गया, the number of ways of rearranging the letter of the word institute where all I and all T are same, means naturally same ही होते हैं, बस समझने के लिए हम नीचे लिख दिए हैं। Number of ways of rearranging the letter of the word institute, institute जो 9 लेटर्स हैं जिसमें 2 आई है और दो तीन टी है, इसको कितने तरीके से रीअरेंज करके हम 9 लेटर वाला वर्ड बना सकते हैं, वो होगा 9 factorial divided by 2 factorial into 3 factorial. इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा। एक और एग्जांपल लेते हैं आर ओ ओ टी रूट का, नंबर ऑफ वेज। तो इस केस में क्या होगा, मान लीजिए दोनों ओ बराबर नहीं है, ठीक है, R O O T generally दोनों ओ बराबर है, दोनों ओ सेम है। तो पिछला एग्जाम्पल अगर हम इसको देखें, ये वाला फॉर्मूला इसका इस्तेमाल करें, ठीक है, इसका इस्तेमाल करें तो R O O T root, root number of ways of rearranging the letter of the word root, R O O T 4 letter का वर्ड है, इसमें ओ 2 बार आया है और इस केस में हमें बताना है कि, कि इसके लेटर्स को आर ओ ओ टी को रीअरेंज करते हुए कितने वर्ड बन सकते हैं 4 लेटर वाले। तो वो होगा पहला number of ways of rearranging the letter of the word root, जिसमें O one O two different माना जाए, divided by number of ways of arranging different O means O one O two. तो ऊपर वाला केस में क्या होगा, R O one O two T, R O one O two T को रीअरेंज कितने तरीके से कर सकते हैं, R O one O two T को रीअरेंज कितने तरीके से कर सकते हैं, 4 factorial. और ओ वन ओ टू को कितने तरीके से रीअरेंज कर सकते हैं, 2 factorial. डिवाइड कर दीजिए, डेट विल कम 12, ये आंसर होगा इसमें। तो इसी तरह the number of permutations of n objects where P one objects are of one kind, P two objects are of third second kind, P three objects are third kind, P four objects are of fourth kind and so on, P K objects are of kth kind and the rest if any are of different kind. ये जो तरीका होगा टोटल अरेंज करने का वो होगा, टॉप में क्या लिखेंगे, जिसमें सारे डिस्टिंक्ट हैं, सारे अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स हैं, कोई बराबर कोई सेम नहीं है। तो number of permutation and distinct object, सारे डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स हैं, डिवाइडेड बाय जो ब्लॉक्स में है, मतलब पी वन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट का क्या permutation होगा into P two distinct objects का क्या permutation होगा into P three distinct objects का क्या प्रमोशन, permutation होगा into into P K distinct objects का क्या permutation होगा। इसको मल्टीप्लाई करेंगे और, अ, ऊपर को दोनों को डिवाइड कर देंगे तो ये आएगा हमारा इसका आंसर। तो एन, एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स का क्या होता है permutation? अगर एन डिस्टिंक्ट, इसके पहले हम क्या समझे थे, nine institute, institute nine I one I two का अलग माने थे, T one T two T three का अलग माने थे। तो नाइन डिस्टिंक्ट लेटर को आई इंस्टीट्यूट में क्या किए थे, क्या आया था नाइन factorial. तो यहाँ पे क्या आया, number of permutations of n distinct objects, n अलग अलग ऑब्जेक्ट्स को रीअरेंज करने का कितना तरीका होगा, एन factorial, राइट। तो न्यूमरेटर हो गया एन factorial, क्लियर है। और डिनोमिनेटर क्या हुआ, number of permutations of P one distinct objects. P one याद कीजिए I one I to को कितने तरीके से रीअरेंज किए थे, two factorial. T one T two T three को कितने तरीके से रीअरेंज किए थे, थ्री factorial. तो यहाँ पे आएगा उसी तरह पी वन ऑब्जेक्ट्स, मतलब P one distinct, P one distinct objects का permutation क्या होगा, P one factorial. P two distinct objects का permutation कितना होगा, P two factorial. P three वाला क्या होगा, P three factorial and so on. तो पी के, पी के वाले क्या होगा, पी के factorial. मल्टीप्लाई कीजिए तो एन factorial बटे P one factorial into P two factorial into P three and so on and P K factorial. इस तरह हम लोग थ्योरम नंबर फोर को प्रूव कर लिए। क्लियर है? उम्मीद है आपको ये क्लियर होगा, समझ में आ गया होगा। एक एग्जांपल लेते हैं, समझते हैं एक और एग्जांपल लेकर के। Look at this math problem. Find the number of permutations of the letters of the word Allahabad. Allahabad, A double L A H A B A D. कितने लेटर्स हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लेटर है। तो find the number of permutation of the letter of the word. कितने permutations बनेंगे इसको रीअरेंज करते हुए, कितने तरीके से रीअरेंज करते हुए अलग-अलग वर्ड बना सकते हैं। तो बताइए, थ्योरम का इस्तेमाल करते हैं। टोटल कितने हैं इसमें ऑब्जेक्ट्स, लेटर्स कितने हैं, नाइन। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, टोटल नाइन लेटर हैं। कितने ए हैं, ए कितने हैं टोटल, एक दो तीन चार, चार ए है और एल है दो, और बाकी यूनिक है, एच एक बार है, बी एक बार है, डी एक बार है, राइट। तो चार ए है, दो एल है और बाकी सब जो है अलग-अलग है, डिफरेंट है। क्लियर है? तो थ्योरम का इस्तेमाल करेंगे तो ऊपर क्या लिखेंगे, एन factorial. एन क्या है, nine, nine factorial divided by P, P one factorial into P two factorial. P one क्या था, पी वन मीन्स ये वाला पी वन चार, और पी टू हो गया आपका दो।
तो four factorial into two factorial, तो फोर factorial, और इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो nine into eight into seven into six into five into four factorial ऊपर आ गया, जो इसे कट गया तो नीचे टू factorial बचा, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे और काट छाट करेंगे तो आएगा सेवन फाइव सिक्स जीरो, और यही आंसर है। उम्मीद है आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगले सेशन में हम लोग THEOREM नंबर फाइव समझेंगे। अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम नया वीडियो डालेंगे आपको नोटिफिकेशन जाएगा। Thank you very much.